और बीजेपी को चुनाव आयोग ने जोर का जटका दिया है, नमोटी स्टॉल पर मुफ्त में चाए बाटने को चुनाव आयोग ने रिश्वत मांगा है और तावनी दी है कि भविश्य में बीजेपी ऐसे किसी कारकरम के लिए आयोग के अजाज़त जरूर ले चुनाव आयोग ने कहा है कि बीजेपी चाय पर चर्चा जैसे कारक्रम जारी रख सकती है लेकिन सिर्फ आयोग से इजाज़त लेने के बाद साथी आयोग ने साफ किया है कि ऐसे कारक्रम के दोरान पार्टी मुफ्त में चाय नहीं पिला सकती है मामले ने यूपी के लखीमपुर से तूल पकड़ा दरसल लखीमपुर में चाय पे चर्चा के दौरान मुफ्त चाय पिलाई गई तो शिकायत राज्ज चुनावधिकारी तक भी पहुँची जिसके बाद यूटी के मुख्य चुनावधिकारी ने सभी जिला चुनावधिकारीों को नर्देश दिये हैं कि ऐसे किसी भी कारकरम के लिए बीजेपी को इजाजत लेनी होगी